हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय हिंद। मैं आपका जीएस एजुकेटर रोहित कुमार स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े education channel wifistudy which is part Unacademy. तो बच्चे शाम के पांच बज चुके हैं और आप जुड़ चुके हो रोहित सर के साथ, जहां आप देखोगे बिल्कुल चांद तारे की बात करने वाले हैं आपके सामने अंतरिक्ष विज्ञान। यानी कल याद करिए, कल हमने पांच बजे जो आपको क्लास ली थी, जो आपको क्लास मिला था, तो वहां भी मैंने अंतरिक्ष विज्ञान पढ़ाया था और आज बिल्कुल उसी क्लास को लेकर आगे बढ़ेंगे जहां मैंने आपको कल छोड़ा था। आवाज आ रही है प्रॉपर हमारी? अगर आप तक मेरी आवाज पहुंच रही होगी तो जरा कमेंट बॉक्स में बताना, सब थम दिखाना। बिल्कुल आवाज पहुंच रही है मेरी? चलो तो बच्चे, अब आज की जो क्लास होंगी, कल आपने क्लास किया था, how was the session, कैसा लगा था कल? कल कुछ नया सीखा था ना? बिल्कुल उसी श्रृंखला को फिर से हम आगे बढ़ाएंगे। और ये टेलीग्राम चैनल अभी भी कई सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको पीडीएफ मिलता ही नहीं है, वो बार-बार कमेंट्स करते हैं, सर आप पीडीएफ मुझे क्यों नहीं देते हो? ये टेलीग्राम चैनल और एक ग्रुप, तो यहां पर आप ज्वाइन करोगे चैनल पे तो आपको ज्यादा परेशानी नहीं होगा पीडीएफ को ढूंढने में। और ये ग्रुप में आप क्विज कर सकते हो, यहां पे क्विज कर सकते हो, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। यहां पे फायदा होगा, फायदा ही फायदा होगा, आपको नुकसान नहीं होगा। तो कौन कौन जुड़ चुके हैं हमारे साथ? ज्योति, प्रिया, राजेंद्र, रमेश, मंगेश, अमरजीत, गजेंद्र, संदीप, सोना, परी। चलो तो चलते हैं, देखते हैं कि क्या क्लास में होना है आज। लेकिन आपको मैं बता दूं कि अगर अभी तक आपने मुझे अनअकैडमी पे फॉलो नहीं किया है तो बिल्कुल फॉलो कर लीजिए, क्योंकि आपको तीन लेक्चर रोजाना मिल रहे हैं, तीन लेक्चर रोजाना। सर कितने बजे टाइमिंग बता दीजिए। बिल्कुल बच्चे, ये टाइमिंग लो, पहला टाइमिंग ग्यारह बजकर पांच मिनट पे, जहां पे मॉक टेस्ट होता है। बिल्कुल सर ये फ्री है, फ्री स्पेशल क्लास। लेकिन आप लोग आते ही नहीं हो ना, आप लोग आते ही नहीं हो। अभी देखो, अभी मैं पांच पैंतीस पे, पांच बजकर पैंतीस मिनट पे मैं पढ़ाऊंगा करंट अफेयर्स मार्च के, मार्च का करंट अफेयर्स। और रात दस बजकर पांच मिनट पे बिल्कुल चैप्टर वाइज डिस्कशन चल रहा है अभी गांधीयन एरा, ठीक है।
आ रही बात समझ में? तो बिल्कुल Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना और मुझे फॉलो कर लेना ताकि आपको क्लास ढूंढने में आसानी हो। और अगर आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, जिसकी भी तैयारी करते हो बच्चे, जैसा कि मैं रोज कहता हूं, तो जो मेरा कोड है referral code B A B A one zero Baba ten, आप बस ये कोड लगाकर दस परसेंट का रिबेट पा सकते हो, चाहे वो रेलवे हो, एसएससी हो, डीआरडीओ हो, या फिर आप यूपी भी कोई भी पेपर हो, कोई भी एग्जाम हो। ठीक है, सवाल नंबर वन कहता है कि which of the following launched vehicle was used for the project Apollo. निम्नलिखित में से कौन सा लॉन्च वाहन अपोलो के लिए इस्तेमाल किया गया था? इलेक्ट्रॉन, जिसे हम रॉकेट लैब कहते हैं, सैटर्न लॉन्च व्हीकल, या फॉल्कन हैवी लॉन्च, या रॉकेट लैब टेस्ट लॉन्च। सवाल नंबर एक क्या होगा? जल्दी बताओ, सवाल नंबर वन क्या होगा? सर जो लॉन्च किया गया था अपोलो के लिए, वो जो लॉन्च वाहन था, उस लॉन्च वाहन का नाम था सैटर्न लॉन्च व्हीकल। अब आप लोग में पता क्या है कि एक बच्चे ने जो गलत कहा, पहला बच्चा अगर फॉल्कन बोल दिया तो हम उसी के पीछे फॉल्कन हैवी लॉन्च करते चलेंगे, लेकिन हम अपने जवाब नहीं बदलेंगे, हम अपने जवाब नहीं बदलेंगे। जबकि था क्या? Saturn launch vehicle. तो सर प्रोजेक्ट अपोलो संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा अपोलो अंतरिक्ष यान और सैटर्न लॉन्च किए गए वाहन का उपयोग करके 1961 से 72 के बीच मानव अंतरिक्ष यान मिशन की एक श्रृंखला थी। आई स्किप्ड, झूठ ना बोलो, किसी ने स्किप नहीं किया, सबने जवाब बताया है, सबने जवाब बताया, झूठ ना बोलो। सवाल नंबर दो कहता है सर, पढ़ना सवाल अच्छे तरीके से बच्चे, कहता है कि सोवियत संघ, ऑस्ट्रिया, बुल्गारिया, फ्रांस, हंगरी, जर्मनी, लोकतांत्रिक गणराज्य, पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया और जर्मनी के बीच एक संघीय गणराज्य के बीच सहकारी अंतरिक्ष अभियान में निम्नलिखित में से कौन सा अंतरिक्ष अभियान शुरू किया? यानी इतने देशों ने मिलकर एक अभियान शुरू किया था।
अरे बस समझ में, इतने देशों ने मिलकर एक अभियान शुरू किया गया था, उस अभियान का नाम बताना आपको। Vega programme, Venera mission, Venus Express या मैगलिन स्पेसक्राफ्ट। क्या होगा सवाल नंबर दो? तो क्या होगा? वेगा कार्यक्रम। क्या होगा बच्चे? वेगा कार्यक्रम, यानी सोवियत संघ, Austria, Bulgaria, France, Hungary, German लोकतांत्रिक गणराज्य या कहते हैं the German Democratic Republic, Poland या Czechoslovakia and the Federal Republic of Germany, सबने मिलकर एक कार्यक्रम शुरू किया जिसका नाम था वेगा कार्यक्रम। तो क्या है ये वेगा कार्यक्रम? दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में सोवियत संघ, ऑस्ट्रिया, बुल्गारिया सभी ने मिलकर एक मानव रहित अंतरिक्ष यान भेजने का काम किया। कहां? वीनस मिशन पे। वीनस यानी शुक्र पे। शुक्र पर, अरे बात समझ में, वो भी मानव रहित, यानी क्या हो गया? मानव रहित। ठीक है, सवाल नंबर तीन कहता है सर, नासा ने बृहस्पति ग्रह और चंद्रमा का अध्ययन करने के लिए निम्नलिखित में से किस मानव रहित अंतरिक्ष यान को भेजा है? सवाल पढ़ो फिर जवाब दे दो जल्दी। नासा ने बृहस्पति ग्रह और उसके चंद्रमा का अध्ययन करने के लिए निम्नलिखित में से किस मानव रहित अंतरिक्ष यान को भेजा है? तो अगर मैं बात करूं गैलीलियो, किसने भेजा है? गैलीलियो ने भेजा है। किसने भेजा? गैलीलियो ने। किसे भेजा? गैलीलियो। यानी गैलीलियो एक अमेरिकी अंतरिक्ष यान था, Galileo was an American spacecraft, जिसने बृहस्पति ग्रह और उसके चंद्रमाओं यानी उसका जो उपग्रह, साथ ही कई अन्य सौर मंडल निकायों का अध्ययन किया था। तो सर गैलीलियो कौन है? ये इटली के खगोल वैज्ञानिक थे जिसमें, जिनके नाम पर यह भेजा गया। इस गैलीलियो गैलीली ने एक ऑर्बिटर और एक प्रवेश जांच शामिल था जिसे 18 अक्टूबर उन्नीस सौ निवासी को पृथ्वी कक्षा में छोड़ा गया था। कब? 18 अक्टूबर उन्नीस सौ निवासी को। ठीक है, आगे देखिए, कहता है नासा ने निम्नलिखित में से किस निकाय का अध्ययन करने के लिए न्यू होराइजन्स अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? नासा एक अंतरिक्ष यान लॉन्च करता है, उसका नाम न्यू होराइजन्स है। तो किसके लिए वो लॉन्च करता है बच्चे? मंगल ग्रह के लिए, प्लूटो के लिए, बृहस्पति के लिए या बुध के लिए? सवाल नंबर चार, जल्दी।
किसके लिए? तो सर नासा ने निम्नलिखित में से किस निकाय का अध्ययन करने के लिए, यानी प्लूटो जो अब ग्रह नहीं रहा है, जो अब ग्रह नहीं रहा है, क्या होगा ये? बौने ग्रह में काउंट होता है प्लूटो, यानी प्लूटो के अध्ययन के लिए एक अंतरिक्ष यान भेजा नासा ने, उस अंतरिक्ष यान को न्यू होराइजन्स कहा गया है, न्यू होराइजन्स कहा गया है, ठीक है। न्यू होराइजन्स एक नासा का मिशन है जो बौने ग्रह प्लूटो, उसके चंद्रमा और कुइपर बेल्ट सौर मंडल के एक अन्य क्षेत्र का अध्ययन करेगा, ठीक है, जो नेपच्यून की कक्षा से लगभग 30 एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन दूर फैला है। तो आज प्लूटो ग्रह नहीं रहा, 2006 के पहले इसे ग्रह माना जाता था। तो 2006 में चेक गणराज्य की कैपिटल प्राग में एक बैठक होता है। किसकी बैठक? एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की, जो कहता है कि प्लूटो अब ग्रह के लिस्ट से बाहर है, ठीक है। The coldest planet in the solar system, सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह क्या होगा? प्लूटो, शुक्र, यूरेनस, बृहस्पति। सवाल नंबर 5, जल्दी। सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह, सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह की बात करेंगे तो यूरेनस है। यानी देखो एक चीज समझना, जो केपलर थ्योरी के आधार पे, केपलर थ्योरी के आधार पे कहता है जो जितना दूर होगा वो उतना ही देर से सूर्य के चारों चक्कर लगाएगा। तो सबसे लास्ट की बात करें तो my very educated mother just showed us 9 planet. अब यूरेनस और नेपच्यून में सबसे ठंडा नेपच्यून होता, लेकिन यहां नेपच्यून है क्या? तब क्या होगा? Uranus is right, Uranus is right. आ रही बात समझ में? यूरेनस होगा। क्यों? निकालो ना, प्लूटो तो ग्रह रहा ही नहीं है, ये ऐसा ही बाहर हो गया। प्लूटो अब ग्रह रहा नहीं, ऐसा ही बाहर हो गया। बचा वीनस, यूरेनस और जुपिटर।
ठीक है, Which of the following is the nearest galaxy to the Milky Way? निम्नलिखित में से कौन आकाशगंगा दुग्ध मेखला के सबसे नजदीक है? एंड्रोमिडा, कार्टव्हील आकाशगंगा या पीनव्हील आकाशगंगा या वर्लपूल गैलाजी गैलेक्सी? वर्लपूल गैलेक्सी बताइए क्या होगा? शुक्रिया गुरप्रीत, जल्दी। यानी एंड्रोमिडा कहता है कि हमारी जो गैलेक्सी है उसका नाम है मिल्की वे, उससे नजदीक जो गैलेक्सी है उसका नाम है एंड्रोमिडा। और हमारी गैलेक्सी का जो आकृति है वो बिल्कुल स्पाइरल है। स्पाइरल मतलब सर्पिलाकार कुंडली के आकार का, सर्पिलाकार कुंडली के आकार का। ठीक है बच्चे, तो एंड्रोमिडा आकाशगंगा निकटतम बड़ा सर्पिलाकार है और एंड्रोमिडा आकाशगंगा हमारे मिल्की वे के सबसे निकटतम बड़ी आकाशगंगा है। क्या होगा? Andromeda is right. Next सवाल, किस ग्रह में सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलंपस मॉन्स स्थित है? बृहस्पति, अरुण, शुक्र और मंगल। सवाल नंबर सात, जल्दी बताओ। एक ज्वालामुखी पाया जाता है सौर मंडल का सबसे बड़ा, मंगल पे सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है। अगर निक्स ओलंपिया होता, निक्स ओलंपिया होता, निक्स ओलंपिया जो सबसे ऊंचा पर्वत, सबसे ऊंचा पर्वत किसका? हमारे सौर मंडल का, तो वो मंगल पे ही है, जो हिमालय से तीन गुनी हाइट है। <clears throat> हिमालय से तीन गुना हाइट है निक्स ओलंपिया का जो पर्वत है। उन ग्रहों का नाम बताइए जो गैसीय निकाय हैं। Name the planet which are gaseous bodies. Brihaspati, Uranus, Neptune, all the above, उपरोक्त सभी। जल्दी। शुक्रिया रविंद्र, बताओ सवाल का नंबर आठ का जवाब दो। तो वे ग्रह, वे ग्रह जो गैसीय निकाय हैं, भाई सब के सब गैसीय निकाय हैं, तो चार हैं जो गैसियस बॉडीज हैं, उसको हम लोग बाह्य ग्रह बोलते हैं। तो कैसे याद करो? मरकरी, वीनस, earth और मार्स, ये इनर प्लेनेट हैं। और फिर जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, ये सब के सब गैसियस बॉडीज हैं, ये सब के सब गैसीय निकाय हैं। ठीक है। Which of the following planets have no moons? निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई चंद्रमा नहीं है? प्लूटो और मरकरी का, मार्स और वीनस का, मरकरी और वीनस का, प्लूटो और मार्स का। सवाल नंबर नाइन, जल्दी जल्दी बताओ सवाल नंबर क्या होगा? नाइन क्या होगा? बुध और शुक्र यानी मरकरी और वीनस बेचारे दो ऐसे प्लेनेट हैं जो अनाथ हैं। अनाथ इन द सेंस कि ये सूर्य के चारों ओर तो नाचेंगे, यानी सूर्य के चारों ओर तो चक्कर लगाएंगे, लेकिन बेचारे अपने चारों ओर किसी को नचा नहीं पाएंगे। जैसे पृथ्वी भी सूर्य के चारों ओर नाचती है लेकिन अपने चारों ओर चंद्रमा को नचाती है, वैसे ही मरकरी और वीनस का कोई भी सैटेलाइट नहीं है, कोई भी नेचुरल मून नहीं है। नासा द्वारा अंतरिक्ष शटल कार्यक्रम की पहली उड़ान कब शुरू की गई? 1979, 1980, 1981, 1982। सवाल नंबर दस, जल्दी बताओ सवाल नंबर दस क्या होगा बच्चे? नासा द्वारा अंतरिक्ष शटल कार्यक्रम की पहली उड़ान 1981 में शुरू की गई थी। कब की गई थी? 1981 में शुरू की गई थी। बिल्कुल याद रखना, नासा का पहला उड़ान। स्पेस शटल की पहली उड़ान, अंतरिक्ष परिवहन प्रणाली या स्पेस शटल का पहला मिशन 12 अप्रैल 1981 को उड़ान भरा, जिसमें अमेरिकी अंतरिक्ष उड़ान में एक लंबे अंतराल को समाप्त किया। यानी इसके पहले कभी भी अंतरिक्ष में उड़ान नासा ने नहीं भरा था। Space application centre is located at अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र भारत में कहां स्थित है? त्रिवेंद्रम, मुंबई, अहमदाबाद या कोई नहीं? सवाल नंबर ग्यारह, जल्दी।
जल्दी बताओ। अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र, इसरो मत समझ लेना, इसरो मत समझ लेना, इसरो समझ के कई सारे बच्चे गलती लगाएंगे। तो ये कहता है अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र कहां? अहमदाबाद में है। यानी सर इसरो के नेतृत्व में अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र अहमदाबाद में एक शोध संस्थान है, एक रिसर्च सेंटर है। चंद्रमा की सतह पर मनुष्य द्वारा संचालित पहले वाहन का कोड नाम क्या था? The code name of the first vehicle driven by man on the moon surface was. चंद्रमा की सतह पर मनुष्य द्वारा संचालित पहले वाहन का कोड नाम था रोवर, चैलेंजर, लूना 22 या ईगल। सवाल नंबर 12 क्या होगा? जल्दी। चंद्रमा की सतह पर मनुष्य द्वारा संचालित पहले वाहन का कोड नाम था रोवर। क्या था? सोनी का जवाब दिखा, सरोज का जवाब दिख गया सही, बिल्कुल, क्या बात है। तो लूनर रोविंग व्हीकल की बात करें, एलआरवी की बात करें, चार पहलू पहियों वाला रोवर है जो वहां उतरकर सर्च करता ढूंढता। तो 1971 और 72 के दौरान अमेरिकी अपोलो कार्यक्रम के अंतिम तीन मिशनों में से चंद्रमा पर किया गया था। भारत का उपग्रह लॉन्च पैड किस स्थान पर स्थित है? India satellite launch pad is located at which place? Ahmedabad, Dehradun, Sriharikota, कोई नहीं। सवाल नंबर 13, भारत का उपग्रह लॉन्च पैड कहां? श्रीहरिकोटा से हम प्रक्षेपित करते हैं। कहां पे? श्रीहरिकोटा। अब बताओ किस राज्य में है ये, किस राज्य में है ये? सतीश धवन केंद्र या श्रीहरिकोटा रेंज भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा संचालित एक रॉकेट लॉन्च सेंटर है जो आंध्र प्रदेश के हरिकोटा में स्थित है। कहां पे बच्चे? आंध्र प्रदेश के हरिकोटा में स्थित है, याद रखना, ठीक है। हैली धूमकेतु कितने वर्षों बाद दिखाई देता है? How many years after the Halley comet appears? 25, 376 या नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई भी नहीं। सवाल नंबर 14, जल्दी। नहीं, मैं ना लाइक करने बोलता हूं ना शेयर करने, क्योंकि आप लोग करे हुए नहीं। क्या बोलना सिर्फ फायदा बताओ, फायदा है कुछ?
छिहत्तर वर्ष में, बिल्कुल याद रखना, छिहत्तर वर्ष। हैली धूमकेतु एक बार में छिहत्तर वर्ष में दिखाई देगा। क्यों? ये सूर्य के चारों चक्कर लगाता है, जस्ट लाइक अ गैस होता है ये, और जैसे जैसे सूर्य के नजदीक आएगा ये बनता जाएगा, इसे कोमा की तरह। इसकी आकृति कैसे होती है? कोमा की तरह इसकी आकृति होती है। तो लास्टली ये कब दिखा था? लास्टली दिखा था ये उन्नीस सौ छियासी में, छिहत्तर वर्ष बाद दिखेगा। तो अगली बार कब दिखेगा? दो हज़ार बासठ में। दो हज़ार बासठ में दिखेगा। छियासी में 76 करेंगे, 62 होगा, 61 नहीं, 62 होगा, 61 नहीं, बिल्कुल याद रखना। किस खगोल शास्त्री ने पृथ्वी को ब्रह्मांड के केंद्र में रखा? Which astronomer placed earth at the centre of the universe? Aryabhata first, Galileo, Ptolemy या नन ऑफ the above? उपरोक्त में से कोई नहीं। सवाल नंबर पंद्रह, जल्दी। हाँ, दो हज़ार बासठ में दिखेगा, चाहे जिंदा रहे या ना रहे, दिखेगा जरूर। अगर हम लोग जिंदा रह गए तो फिर वही कहेंगे कि देखो मैंने पढ़ाया था, ठीक है। तो टॉलमी, किस खगोल शास्त्री ने पृथ्वी को ब्रह्मांड के केंद्र में रखा? टॉलमी ने। किसने रखा? टॉलमी ने बताया कि सर केंद्र में पृथ्वी है, जो बिल्कुल गलत है। जो क्यों? केंद्र में कौन है भाई? केंद्र में सूर्य है, केंद्र में सूर्य है। तो टॉलमी एक खगोल शास्त्री और गणितज्ञ थे। उनका मानना था कि पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र थी। क्यों? क्योंकि ग्रीक में पृथ्वी के लिए जियो शब्द है, ठीक है, इसीलिए इन्होंने गलतफहमी इनको लग गया। किस खगोल शास्त्री ने फिर सुझाव, किस खगोल शास्त्री ने फिर सुझाव दिया, सुधारा कि भाई साहब टॉलमी साहब आप गलत कह रहे हो। क्यों? क्योंकि सौर मंडल के केंद्र में तो सूर्य है। बताओ कौन सुधारा? तो टॉलमी ने कहा पृथ्वी केंद्र में है, कॉपरनिकस ने कहा भाई सूर्य है, गलत मत, सूर्य है, गलत मत बताओ। यानी टॉलमी के फॉर्मूला को, कॉन्सेप्ट को काटते हुए कॉपरनिकस ने सुधारा, ठीक है। तो हेलियोसेंट्रिज्म खगोलीय मॉडल में पृथ्वी और ग्रह सूर्य के चारों ओर सौर मंडल के केंद्र में घूमते हुए पाए गए, जिसके कारण कॉपरनिकस ने इसे सुधारा है। तो ये था सेशन आज का। कैसा लगा सेशन? कुछ नया सीखा सीखा होगा। अभी देखो 5:35 पे, 5:35 PM पे अभी करंट अफेयर्स का सेशन है। उस करंट अफेयर्स में मार्च के जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं, क्योंकि आपने तो पढ़ रखा है, आपके लिए तो आसान है याद रखना। तो आइए देखते हैं किसमें कितना है दम। अभी मैं लिंक को शेयर करूंगा कहां पे, अपने टेलीग्राम चैनल पे। और अगर मेरे से आप चाहते हो सर मैं अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करूं, मैं आपसे पढ़ना चाहता हूं, तो बिल्कुल आप जुड़ सकते हो हमारे साथ Unacademy पे, चाहे वो रेलवे हो, एसएससी हो या डीआरडीओ हो, जिसकी भी तैयारी करो। और सबसे बड़ी खुशखबरी कि बिहार में तो फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसी आई है फॉरेस्ट्री की, यार भरो, अभी तो मौका नहीं, अभी मौका है, अगर अभी चूक गए तो फिर सोचना पड़ेगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल और ग्रुप ज्वाइन करना, मैं अभी वहां पे लिंक शेयर करता हूं। ठीक है बच्चे, तो मिलते हैं 5:35 वाले क्लास में Unacademy पे स्पेशल क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, शुक्रिया।